हेलो व्रीवान, वेलकान टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एज्यूकस्न चैनल में आपका स्वागत है आज की उडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे फ्लू का 150 टैबलेट के बारे में तो हम सिखेंगे ये टैबलेट के बेजिक यूज के बारे में जानेंगे उसका डूस क्या होता है, सिखेंगे उसके साइड इफेक्ट, वर्निंग और कॉंटर इंडिकेसं को डिटेल में और जानेंगे के फ्लू का 150 टैबलेट का सही उप्योग हम कैसे करें तो एक्सपेट लेक्चर बाया मरसर, असिस्टम प्रॉफेसर और फाउंडर ऑफार्मरोग्स थेंक्यू फर बीन फार्मरोग्स फेमिली अपडेटेट रही है फार्मरोग्स के साथ सीखें अलग लग भीमारियों के बारे में उनके उप्चार के बारे में दवायों के यूस क्या होते हैं उनके डोस साइड इफेक वर्निंग इन कॉंटर इंडिकेसं को एक साल तक अफार्डिवल प्राईज में फार्मरोग्स की आप उपर तो भी डाउनलोड करें आप फार्मरोग्स और सीखें मेडिसिन कोर्स के बारे में साथ ही करें हमारा सेकंड चैनल सब्सक्राइब की जिसका नाम है हॉलिवूड टो हिंदी एक्सलेंट के वहाँ पे अलग-अलग हॉलिवूड की मुवीस को आप देख पाएंगे वो भी अच्छी पिच्चर कॉलिटी के साथ हिंदी में तो अभी सब्सक्राइब करें सेकंड चैनल लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगी तो अब समझते है फ्लुका वन फिप्टी टैबलेट के बारे में तो यह ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि इसको हम एंटी फंगल मेडिकेशन कहते हैं और यह मेडिकेशन क्या करती है जो फूग होती है उसके करण जो फंगल इंफेक्शन होता है तो उसकी ग्रोथ को जो है वो कम कर देती है कि जिससे फंगल इंफेक्शन का जो है वो इलाज होता है और इसके अंदर जो salt composition के हम बात करें तो वो है fluconazol और 150 mg के strength में ये tablet के अंदर fluconazol जो है वो present है अब बात करें उसके manufacture है तो Cipla Pharmaceuticals उसके manufacture है आगे जानते हैं fluconazol के बारे में तो fluconazol एक antifungal medication की जैसे fluca 150 करके tablets design करता है सिपला ऐसे ही FDC का zocon करके भी tablet आयते कि जो एक equivalent product है fluca 150 का कि जिसके अंदर भी fluconazol ही है और 150 mg की strength में वोले है तो ये एक fungal infection में इलाज में यूज होने वाली दवा ये कि जिसको triazol antifungal drug कहते है और systemic effect होते है उसके body के उपर और जो yeast के करन होने वाले fungal infection को भी ये medication treat करती है और जो fungus की growth होती है उसको stop कर देती कि जिससे ये medication लेने के बाद आपका fungal infection जो है वो ठीक होता है तो जो container आप label के हम study करें तो label आप देखो और उसका packing देखो तो एक tablet जो है वो available होता है कि एक ही tablet यहाँ पे आप ये blister के अंदर देखेंगे कि once only एक ही tablet जो है वो packing के अंदर रहती है और उसको पीछे का जो detail label देखें तो यहाँ पे लिखा है कि फ्लुको नाजल टैबलेट्स और इंडियन फार्मकोपिया के standards के according to उसको बनाए जाते है फिर 150 mg की जो है उसकी strength यहाँ पे आप देख सकते है फिर storage condition लिखी है label के उपर के cool और dry place पे आपको उसको store करना है और retail में जब आप बेशते हैं तो prescription के साथ ही उसको बेशना है because यह prescription based medication है और यह uncoated tablet है उनके उपर कोई भी coating नहीं किया होता और एक tablet के अंदर फ्लुको नाजल रहता है 150 mg जितना है तो यहाँ पे खास उसकी warnings भी लिखी है यह tablets के उपर कि उसका जो box होता है उसके उपर खास उसकी warning चपी हुई होती है कि आपको लेना है direction के according to आपके physician या फिर आपके doctor या फिर आपके pharmacist के सलाह के according to है आपको यह medication जो हो लेनी होती है और जब भी आप उसको retail में बेचते हैं तो जरूरी है कि आप बिना prescription उसको ना बेचे because यह prescription based medication है तो यह होगे उसकी label की study अब जानते है आगे यह tablets के uses के बारे में तो कौन से अलग-अलग medical conditions में फ्लुको नाजल के जो यह tablet है वो use किये जाते हैं तो single dose रहता है एक week के अंदर की जो उसके dose के हम बात करें तो patient जो हो week में एक बार उसको खाता है और कौन से अलग-अलग medical conditions तो यह से जो fungal infections होता है उसको treat करने के लिए फिर vaginal candiditis की condition की जो जो candida albicans करके जो fug होती है उसके करन जो vaginal yeast infection होता है उसके इलाज में फिर जो urinary tract infection होता है उसमें भी responsible है समझो कि candida species responsible है कि fug के करन आपको urinary tract infection हुआ है तो उसके इलाज में भी यह tablet use की जाती है फिर cryptococcal meningitis की जो एक type का fungal infection है कि जो आपके mastisk के अंदर होता है brain के अंदर होता है या फिर आपके spinal cord के अंदर होता है specially जो AIDS के जो patient होते है उनके अंदर तो उनकी इलाज में भी यह tablet जो वो use की जाती है कि इस तरह से आप देखो कि जो अलग-अलग fungal infection skin पर होते है उसके इलाज में यह tablet patient खा सकता है फिर जो tinea infections हम कहते है उसमें भी यह medication सबसे ज़्यदा popular है तो tinea infection में इस तरह से खास कर आप देखो तो cutaneous candidiasis की जो conditions होते है कि आपके skin के layers के उपर fungal infection हो रहा है ring warm जैसा हो रहा है athletes food की condition हो रही है jaw kiss का जो condition हो रहा है oral thrust या फिर isophagal candidiasis तो यह सभी treatment सभी के treatment में fluca 150 के tablets use की जाते है फिर जो candidiasis की चाहे वो आपके oral cavity में हो रहा है या फिर आपके vaginal region में हो रहा है तो सभी को treat करता है यह fluca 150 tablet फिर blastomycosis की या पर जो diagram में आप देख रहे है ऐसी condition हो रही है तो उसमें भी यह tablet useful साभीत होते है फिर kokai dio do mycosis की जो condition की यह diagrams की according to तो ऐसे fungal infection को भी यह ठीक करता है फिर cryptococcus यहाँ पर आप देखो कि इस तरह से आपके fingers के उपर या फिर आपके body के उपर ऐसे infections हो रहे है या फिर histoplasmosis की जो condition हम कहते हैं उसके इलाज में कि यहाँ पर आप जिदो देख रहे है इस type का infection आपके skin के उपर हुआ है आपके body के part उपर या फिर dermatophytosis की इस तरह से जो ring warm जैसे बनते है या फिर आपके skin के उपर हैसे fungal infection हो रहे है या फिर pitariasis versus collar की जो condition यह वाला जो है तो यह सब भी type के अलग-अलग fungal infection को fluca 150 tablet जो है वो treat करती है अब उसके dose के हम बात कर दे तो company जो यह बनाती है वो single dose के लिए ही बनाती है या पर आप देखो के एक ही tablet रहती है उसके packing के अंदर तो उसका reason यह है कि patient को यह 150 mg का यह जो tablet है वो लेना है weekly की one tablet लेनी होती है per week या फिर कई बार treatment जो है वो single dose से ही हो हो जाते कि अगर आप एक ही बार यह tablet खाते है तो भी आपका fungal infection ठीक हो जाए तो एक week तक लेना होता है मतलब की week में एक ही लेना होता है उसके बाद ऐसा लगी कि treatment हो चुकी है infection ठीक हो गया तो दूसरे week यह medication लेनी की जरूरत नहीं होती तो सिर्फ एक tablet per week के तोर पे लिय जाता है because यह company भी खास करिये उसका यह treatment है उसी के according to सिर्फ एक ही tablet जो हो देती है उसके blister के अंदर उसके packing के अंदर तो कभी भी उसको high dose में use ना करे और maximum चार week तक यह tablet जो हो लेते हैं वरना minimum week में एक tablet खाने से ही treatment जो हो आपकी हो जाती है अब बात करें उसके pregnancy के दौर तो जो fluca 150 tablet से वो pregnancy के अंदर single dose के तौर पर आप ले सकते हैं कि सिर्फ एक ही dose लेना होता है और उससे आपका vaginal yeast infection अगर pregnancy के दौरान हुआ है तो वो ठीक हो जाए तो but वो लेना होता है सिर्फ एक only one एक ही बार only one आगे बात करते हैं उसके mechanism की fluca 150 tablet किस तरह से काम करती है तो यह medication क्या करती है जो fungal की जो cell membrane होते है उसका जो growth होता है उसको inhibit कर देता है उसकी जो cell membrane को destroy करने का काम करता है कि यह जो आप cell wall देख रहे हैं या फिर cell membrane देख रहे हैं उसको destroy करता है because यह क्या करता है cell membrane के लिए ज़रूरी जो ergosterol होता है उसके synthesis को inhibit करता है तो कैसे करता है तो जो lanosterol होता है वो lanosterol 14 alpha d-methylase enzyme को use करके बनाता है ये ergosterol बट जो medication है कि flukonazole है या फिर klotrimazole है या फिर ketokonazole जिससे antifungals क्या करते हैं आगे जाके ये जो enzyme है उसकी activity को completely inhibit कर देते कि जिससे lanosterol से ergosterol जो हो नहीं बन पाता और ergosterol नहीं होगा तो fungal का cell membrane develop नहीं होगा और cell membrane नहीं बनेगी तो आगे जाके ये cell जो हो completely destroy हो जाते तो इस तरह से आपकी ये medication flukonazole 150 tablets जो हो काम करते हैं अब उसकी कुछ side effects discuss करे तो ये medication लेने के बाद कुछ लोगों को nausea vomiting मतलब की जी मचलता है जी घबराता है और उसके बाद जो उल्टी हो जाती है abdominal pain जैसा वो feel करते हैं मतलब कि पेट में दर्द मतलब कि जो stomach discomfort की condition जो हम कहते हैं gastric discomfort तो वो होता है कुछ लोगों को allergic reactions के तोर पे skin के उबर rasis हो जाते हैं कुछ लोग सिर्दर जैसा feel करते हैं कुछ लोगों को diarrhea मतलब कि dust जैसा हो जाता है या फिर कुछ लोग weakness यानि की ठकान जैसा भी महिसूस करते हैं ये medication को लेने के बाद अब उसके कुछ contra indications कौन से condition में आपको fluca 150 tablet यूज नहीं करने है तो अगर आपके body के अंदर या फिर आपके blood के अंदर magnesium के मातरा कम है आप ऐसे patient है कि आपके body के अंदर magnesium जो है वो बहुत ही कम है तो वो लोग ये tablet को जो है वो ना खाए second magnesium के तरह ही आपके body के अंदर potassium कम है तो भी ये medication को use नहीं करनी है फिर torset d point के आप patient है मतलब कि abnormal heart rhythm के आप patient है आपके heartbeats irregular रहते हैं तो भी fluconazol के tablet को use ना करे फिर prolonged qt interval रहता है electrocardiogram के ले अंदर मतलब कि आप abnormal heart rhythm के patient है abnormal रहता है EKG जो qt change रहता है जनम से तो वो patient भी उसको नहीं करे in short की जिनको CVS cardiovascular system related problem है heart related problem है तो उन लोगों को ये medication नहीं करनी क्यों irregular heartbeats से आपके heart की rhythm अच्छी नहीं है तो भी आपके लिए complications हो सकते हैं फिर आपका LFT liver function taste जो है वो काफी abnormal है तो ऐसे लोग भी ये medication को ना खाए फिर pregnancy के दौरान सिर्फ और सिर्फ single dose ही लेना है तो ये खास द्यान रखे कि कई बार इसके 100 mg के भी tablet होते हैं कि जो लोग दिन में एक खाते हैं बाट pregnancy के दौरान सिर्फ और सिर्फ ये tablet जो है वो only one के तौर पे ही यूज करनी है single dose के तौर पे और अगर आपको kidney disease है और वो stage 3A की अंदर है तो भी ये medication को आप यूज ना करें तो ये हो गए उसके कुछ warning तो हमारे second channel को अभी subscribe करें जिसका नाम है सब्सक्राइब करें medicine course एकसेस करें pharma rocks के अप उपर सीखे दवायों के basic उसके बारे में dose side effect warning and contraindications को एक साल तक वो भी काफी सरल बासा में affordable price के अंदर pharma rocks के mobile application के उपर तो कोई भी query हो course related whatsapp करें 9016312020 पर या फिर अगर आपके पास android phone है तो android app download करिए iphone user है तो app store से करिए link आपको description box में मिल जाएगी या फिर ये वाला help line number है जिस पर आप हमें whatsapp करके course के लिए link पा सकते हैं good luck and all the best